तो आज की इस वीडियो में जो हम टॉपिक्स पहले कवर कर चुके हैं उनके बेसिस पे हम कुछ प्रैक्टिस कोश्चिन करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक फिर्स्ट जो पॉस्चिन है और उनमें से क्रेक्ट स्टेटमेंट्स को चूछ करना है यह स्टेटमेंट बिल्कुल कॉरेक्ट है क्योंकि हमें पता है एसेक्षवा रिप्राक्शन में सिंगल पेरेंट की इनवॉल्मेंट होती है यह स्टेटमेंट रॉंग है क्योंकि जैनेटिकली अदेंटिकल वह अपने पेरेंट के भी होते हैं और एक दूसरे के भी होते हैं जो दॉटर सेल्स बनती है यह स्टेटमेंट भी बिल्कुल गलत है क्योंकि हमने पढ़ा है क्योंकि जो एक स्टेटमेंट का मैथड है वह क्विक मैथड है रैपिड मैथड है मतलब फास्टर है सेक्षवल रिप्रोड़क्शन से तो यह स्टेटमेंट भी इनकोरेक्ट है फोर्थ जो statement है the poisoning of a sexual reproduction can be termed as clones ये statement correct है क्योंकि हमें पता है, a sexual reproduction से जो daughter cell produce होते है parent cell से वो एक दूसरे के genetically similar होते है ठीक है, तो वो क्या हुए clones हुए, मतलब identical है वो एक दूसरे के, तो ये statement भी correct है, तो देखा जाए, फॉर्श्ट एंड फोर जो statement है वो correct है तो answer है third second question है when the gametes of two different strains fuse each other then this process of reproduction is is a sexual reproduction, vegetative reproduction, sexual reproduction, none of these मतलब इन में से कोई बी नहीं तो इस question का जो right answer है वो है option third sexual reproduction इसके बारे में हम पढ़ चुके है जब उनने sexual reproduction की definition के बारे में पढ़ा था question number third है which of the flowing is not a type of asexual reproduction in organisms मतलब इन में से ऐसा कौन सा type है जो asexual reproduction का part नहीं है या asexual reproduction का type नहीं है organisms में तो asexual reproduction के हम types पढ़ चुके है fragmentation भी है vegetative propagation method से भी asexual reproduction होती है बड़ी method से भी asexual reproduction होती है तो मतलब है fermentation जो है वो incorrect option है fermentation को process reproduction से related नहीं है तो option four जो है correct answer है क्योंकि इसमें हमें देखना है कि कौन सा type नहीं है ठीक है नेक्स पॉस्चन है क्लोंस और इंडिवीजोल्स डाट है एक्जक्तली सेंट प्राइब श्याजी ग्रोथ रेक या जैनिक में तो हमें पता है जो क्लोंस हैं उनका जैनिक मेंक प्सिमिलर होता है अपने पेरेंट से भी और अब्सेंट्स अबी एक दूसरे से नेक्स्ट ज स्टेंप कटिंग और सीड तो वेजिटेटिव प्रोपागेशन का जो स्टेंप कटिंग का मैथड है हमने उसका एक्जांपल देखा था कि शुगर केंग में उस मैथड से प्रोपागेशन होती है इस कुश्चन का जो राइट अंसर है वो है ओप्शन थर्ड स्टेंग कर इस एक्शन है एस्ट्रीड प्रोदॉक्शन इन पर अच्छा एक्टाई पड़ कोड़ से तर्व उसमें हमने एक्जांपल देखा था कि क्यू सी प्रोप्डाइट जो है उसमें कॉनीडियस को सब्सक्राइब ऑनते हैं इस को रेक्षेंज और है वो है option 2 को नीडिया नेक्स्ट जो क्वेस्चन है और जिमिलर टू पेरेंट कैन बी अप्टेंट वाइब ऑप्शन है गैमिट ऑप्शन टू है जाइगोट ऑप्शन 3 है बाइनेरी फीजन तो हमें बता है कि जो एसेक्शन रिप्रडक्शन से और गैनिजम बनते हैं वो अ सेक्शन रिप्रडक्शन में बनता है इस प्रे क'll the correct answer है है binary फीजन क्योंकि हमें बता है यह और आएज्ट टाइन प्र टैप है बाइवग जो थे हैं ऑप्शन है हंदे तो जब हमने एसेक्शुल रिप्रोडक्शन के टाइप्स पढ़े थे तो वहां पर हमने गेमा फॉर्मेशन मार्केंशिय में देखा था जो कि क्या है एक ब्राइफाइट्स है तो हम ऑप्शन फोर जो है इसका और अंसर है इन सम ब्राइफाइट्स अगले तो क्वेस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् के सिमिल्र होते हैं तो ये स्टेटमने प्रम ने की तॉम हमने है थिस पोax नहीं है तो यह वाली गई हैं थर्ड स्टेटमेंट भी देख लेते हैं पॉनीडिया आर एसेक्शुल स्ट्चर इन पैनिसीलियम यह स्टेटमेंट भी कोरेक्ट है क्योंकि पैनिसीलियम में पॉनीडिया बनते हैं तो इस question का जो incorrect statement है वो है statement 7 next question है blank is not a method of vegetative propagation first option है grafting second option है cutting third option है layering fourth option है lighting cycle तो हमने जो vegetative propagation के type पढ़े थे तो उसमें हमने grafting का method भी पढ़ा था cutting type से भी होती है vegetative propagation layering से भी होती है option 4 जो है वो correct answer है तो वही बात है अगर हमें 4 में से 3 statements के बारे में बता है और 4 statement के बारे में नहीं बता है फिर भी हम अपने answer तक पहुंच सकते है ठीक है तो इस question का right answer है lighting cycle तो अगर आपको मेरी videos अच्छे लगती है तो please videos को share कीजिएगा और मेरी channel को भी subscribe कीजिएगा Thank you